Irani Cup 2024 समाप्त हो चुका है और मुंबई की टीम ने यह टूर्नामेंट जीत लिया। मुकाबला ड्रॉ हुआ पर मुंबई को जीत मिली है। क्यों ऐसा हुआ, आखिर ये रूल क्या है और मुंबई की टीम कितने सालों बाद ये मुकाबला जीती है और Sarfaraz Khan man of the match रहे, तो उन्होंने इस जीत पर क्या कहा। सबसे पहले ईरानी कप मुंबई की टीम के साथ साथ होता है रेस्ट ऑफ इंडिया की टीम के साथ। मुंबई की टीम के कप्तान थे Ajinkya Rahane और उनकी टीम में थे श्रेयस अय्यर के साथ साथ आपके Sarfaraz Khan, यानी कि जो टॉप ऑर्डर की बैटिंग लाइनअप टीम इंडिया की हुआ करती थी वो उसमें से कुछ महत्वपूर्ण खिलाड़ी जो थे वो मुंबई की टीम का हिस्सा थे। रेस्ट ऑफ इंडिया में Ruturaj Gaikwad जो युवा है वो कप्तान थे, उनके साथ साथ ध्रुव जुरेल इस टीम का हिस्सा थे, अभिमन्यु ईश्वरन इस टीम का हिस्सा थे और उनके साथ साथ कई ऐसे खिलाड़ी हैं जो अपना दमखम दिखा चुके हैं, वो इस टीम का हिस्सा है। अब पहले टॉस जीता Ruturaj Gaikwad ने। अमूमन रणजी ट्रॉफी हो या फिर कोई domesticcricket, टॉस जीतकर गेंदबाजी नहीं की जाती है, अमूमन नहीं करते हैं, पहले बल्लेबाजी ही चुनी जाती है। और यहां पर Ruturaj Gaikwad ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी चुन ली, मुंबई को बैटिंग का न्योता दे दिया। 27 रन पर 3 विकेट मुंबई के गिरे, तब लगा ये फैसला ठीक है, लेकिन कप्तान Ajinkya Rahane के सत्तानवे रन और उसके बाद श्रेयस अय्यर के साथ महत्वपूर्ण पार्टनरशिप, लेकिन उसके बाद जो भूचाल आया है वो आया Sarfaraz Khan के बल्ले से। 222 रनों की शानदार पारी खेली Sarfaraz Khan ने, जिसकी वजह से उन्हें मैन ऑफ द मैच चुना गया। हालांकि वो उससे पहले टीम इंडिया के साथ थे, वहां पर प्रैक्टिस कर रहे थे, तो बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करके आए थे। तो यहां पर पहले बल्लेबाजी करते हुए मुंबई की टीम ने 537 बना दे, जवाब में रेस्ट ऑफ इंडिया की टीम जो है वो मात्र 416 बना पाई और उनकी हालत बहुत खराब थी। अगर अभिमन्यु ईश्वरन 191 और ध्रुव जुरेल 90 रनों से ज्यादा की पारी नहीं खेलते तो शायद यहां तक भी नहीं पहुंचते। अब रूल ये कहता है कि जो भी टीम पहली पारी में लीड ले लेगी और मैच ड्रॉ हो जाता है अगर, तो फिर विजेता जो लीड ली है टीम उसको घोषित किया जाएगा, मैच ड्रॉ नहीं किया जाएगा, मैच ड्रॉ नहीं कहा जाएगा। इसीलिए ईरानी कप की ट्रॉफी जो है वो जीती है Ajinkya Rahane ने, मुंबई की टीम ने। 27 साल बाद ईरानी ट्रॉफी जो है वो मुंबई के पास आई है। मुंबई की टीम डोमेस्टिक लेवल पर बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है, आपको याद होगा, चाहे वो रणजी ट्रॉफी हो चाहे वो दिलीप ट्रॉफी हो, कोई भी ऐसे टूर्नामेंट्स हो उसमें मुंबई के अगर खिलाड़ी होते तो टीम ज़्यादा आगे निकल जाती है और यही इस बार भी हुआ और मुंबई की टीम चैंपियन बन चुकी है। Sarfaraz Khan को मैन ऑफ द मैच भी चुना गया। आपको कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए देखते रहें वनइंडिया हिंदी।